हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th की History. 11th की History में जो Chapter -1 है लेखन कला और शहरी जीवन, इसको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और आप एक बार syllabus को देख लो, ठीक है। टोटल आपके syllabus में 7 चैप्टर दे रखे हैं और इसमें से Chapter -1 जो है वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। मेरा नाम satender pratap है और अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ डाउट हो तो आप डायरेक्ट मुझको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। Eklavya Study Point ये मेरा यूज़र नेम है, ठीक है। और Telegram Group जरूर ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम में जाना है आपको, सीधा सिंपल आपको वहाँ पे लिखना है क्लास, उसके साथ लिखना है 11, उसके साथ लिखना है ESP। इसके बाद आपको हमारा ग्रुप दिखाई देगा, आपको उसे जाकर क्या करना है, ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करोगे तो आपको ग्रुप के अंदर फाइल्स के ऑप्शन में, ठीक है, फाइल्स का जो ऑप्शन होता है वहां पे आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, तो आप वहां पे जाकर नोट्स फ्री में पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले टॉपिक की, मेसोपोटामिया। देखिए मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, लेकिन सभ्यता को समझने से पहले हम ये जान लेते हैं कि मेसोपोटामिया शब्द जो है वो कैसे बना है और इसका क्या अर्थ होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो देखिए मेसोपोटामिया जो नाम है ना, ये यूनानी भाषा के दो शब्द हैं, एक है मेसोस और एक है पोटेमोस, ठीक है। इन दो शब्दों से मिलके बना है, यानी मेसोपोटामिया कौन सी भाषा के दो शब्दों से मिलके बना है, यूनानी भाषा। वो दो शब्द कौन से हैं, मेसोस और पोटेमोस। क्लियर है। अब देखो मेसोस का मतलब क्या होता है, मेसोस का मतलब होता है मध्य, मध्य का मतलब होता है बीच में, ठीक है। यानी मेसोस का मतलब है यहाँ पे बीच में, और पोटेमस का अर्थ है नदी, यानी कि दो नदियों के बीच का। अगर हम इसको जोड़कर देखें मेसोपोटामिया को, तो इसका मतलब बन जाता है दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है, ठीक है, उसको मेसोपोटामिया कहा गया था। और वो दो नदी कौन सी थी, एक तरफ थी दजला नदी और एक तरफ थी फरात नदी, यानी दो नदियां हो गई हैं। इसके बीच में जो उपजाऊ क्षेत्र था ये मेसोपोटामिया वाला क्षेत्र था, और इसी के ऊपर ये हमारा पूरा चैप्टर है। यहां तक क्लियर है आपको। आगे चलते हैं। वो नदियां कौन सी है, आपको नदियां भी याद रखनी है। तो दजला और फरात, इंग्लिश में इसको टिग्रिस बोलते हैं और इसको यूरोफ्रेट्स बोलते हैं, ठीक है। इन दो नदियों के बीच की जो उपजाऊ भूमि थी उसको हम मेसोपोटामिया कहते हैं। इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि जो शहरी जीवन की शुरुआत हुई है वो मेसोपोटामिया में हुई है। ये लाइन आपको याद रखनी है। देखो शहरी जीवन, ऐसा कहा जाता है कि मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है यहीं से जो समृद्ध लाइफ होती है, शहरों वाली जो जिंदगी होती है, वो यहाँ से शुरू हुई थी, ठीक है। मेसोपोटामिया वर्तमान समय में इराक का हिस्सा है। पूछा जा सकता है पेपर में कि आज के समय में अगर हम मेसोपोटामिया को देखें तो वो कौन से देश में स्थित है, तो आपको इराक नामक जो देश है उसमें मेसोपोटामिया का हिस्सा दिखाई देगा, ठीक है।
तो यहाँ तक आपका एक नंबर का क्वेश्चन कुछ पूछा जा सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन तो ठीक है, वरना ज्यादातर क्वेश्चन आपके आगे आएंगे, मैं आपको समझाऊंगा। एक बार ना आप मैप देख लो, मैप मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको यहाँ पे दो तीन नाम ऐसे हैं जो आपको याद रखने हैं, क्योंकि आगे चैप्टर में कई बार ये नाम आने वाले हैं। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको ये दजला दिख रही है और ये फरात दिख रही है, इसके बीच का क्षेत्र होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको कुछ नाम और दिख रहे होंगे, जैसे मारी, ठीक है, इसके बाद उर दिख रहा है, उरुक दिख रहा है और बेबीलोन दिख रहा है। तो ये चारों नाम याद रखने हैं, मारी, उर, उरुक, ये क्या है, मेसोपोटामिया के शहर माने जाएंगे, ठीक है, ये इसके महत्वपूर्ण शहर हैं। बेबीलोन, जब बेबीलोन का प्रभाव पड़ा था तो बेबीलोनिया कहा जाने लगा था, वो भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो इतने पे आपको फोकस करना है, मैप में बस आपको इतना ही देखना है, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं आगे, समझते हैं थोड़ा। अब बात करते हैं कि मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है ना, वो किस लिए प्रसिद्ध है, क्यों फेमस है। जैसे आप हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ते हो तो हड़प्पा सभ्यता भी किसी चीज के लिए फेमस है, ठीक है। उसी प्रकार से जिस प्रकार मेसोपोटामिया की सभ्यता है वो भी किसी चीज के लिए फेमस है। तो वो ऐसी कौन सी बात है इस सभ्यता में जिसके लिए ये प्रसिद्ध है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये है प्रसिद्ध अपनी संपन्नता के लिए, शहरी जीवन के लिए, विशाल और समृद्ध इनके पास साहित्य है, गणित और खगोल विद्या है, इसके लिए ये फेमस है। संपन्नता, देखिए शहरी जीवन था और लोग संपन्न थे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ के लोग संपन्न थे, संपन्न मतलब उनके पास सुविधाएं वगैरह जो भी है वो थी, अवेलेबल थी। शहरी जीवन जीते थे, ठीक है, लाइफस्टाइल जो इनका था वो नगरीय था। विशाल और समृद्ध साहित्य है, इनके पास लिटरेचर भी मिला है। और उस समय में जो लिखा जाता था ना, वो कैसे लिखा जाता था, मिट्टी की पट्टिकाओं पे लिखा जाता था। मिट्टी की पट्टिकाएं होती थी, उस पे वो नुकीली चीज से लिखते थे। वो भी आगे है टॉपिक, वहां पे डिस्कस कर दूंगा। गणित और खगोल विद्या जानते थे यहाँ के लोग, इसीलिए ये फेमस है। तो ये चारों पॉइंट आपको याद रखने हैं और ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको पहले ही बता रहा हूं कि इस क्वेश्चन को आप नोट डाउन भी कर सकते हैं क्योंकि पेपर में पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मेसोपोटामिया की भाषाएं। अब देखो यहाँ पे कौन कौन सी भाषाएं हैं। यहाँ पे मेनली तीन भाषाएं थी। सबसे पहले तो सुमेरियन भाषा बोली जाती थी जिसको सुमेरी कहा जाता है, फिर अक्कदी भाषा आई और फिर आरामाइक भाषा आई। सुमेरी, अक्कदी, आरामाइक, तीनों को आपको याद रखना है। अब चलिए देखते हैं मेसोपोटामिया सभ्यता में जो सबसे पहले भाषा बोली जाती थी वो थी सुमेरियन, जिसको सुमेरी लैंग्वेज भी कहा जाता है। क्लियर है। इसके बाद देखो, ठीक है, पहली भाषा तो यही थी। फिर 2400 बीसी, बीसी का मतलब यहाँ पे ईसा पूर्व है, ठीक है, यानी 2400 ईसा पूर्व के आसपास अगर हम देखें तो यहाँ पे अक्कदी भाषा बोली जाने लगी थी, अक्कदी भाषा आती है। इसके बाद आती है यहाँ पे 1400 बीसी के आसपास आरामाइक भाषा, ठीक है, आरामाइक भाषा बोली जाने लगी थी यहाँ पे।
तो ये इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कौन सी थी? पहले नंबर पे सुमेरियन, फिर दूसरे नंबर पे कौन सी भाषा थी? अक्कदी, और तीसरे नंबर पे कौन सी भाषा थी? आरामाइक। तो ये तीनों ही आपको याद रखना है, पेपर में यहाँ से क्वेश्चन बनता है। आरामाइक भाषा जो है वो हिब्रू से मिलती जुलती भाषा थी, ठीक है, हिब्रू लैंग्वेज से थोड़ी बहुत मिलती जुलती लैंग्वेज है। और यहाँ पे हम 2400 के बाद 1400 पे क्यों जा रहे हैं? हो सकता है कुछ बच्चे ये भी क्वेश्चन पूछे, क्योंकि हम तो बढ़ते हैं ना, जैसे 2400 हो गया तो उसके बाद 2500, 2600, 2700 आएगा, लेकिन यहाँ पे क्यों जा रहे हैं? क्योंकि ये ईसा पूर्व में है, ठीक है। ईसवी और ईसा पूर्व में अंतर होता है, वो क्या अंतर होता है उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, अगर आपको ये अंतर नहीं पता तो आप उस वीडियो को सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। एक बार दोबारा से मैप देखो, दजला, फरात, मारी, उरुक और बेबीलोन, ये तीन चार नाम जो है आपको याद रखने हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, क्योंकि अब आगे इस चैप्टर में इनका जिक्र होने वाला है, ठीक है। तो इनके जिक्र को समझने के लिए आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। अब देखिए, अगर हम इरा ये इस क्षेत्र के बारे में बात करें, ठीक है, तो थोड़ा सा इसका ना आप देखो कि इसकी ज्योग्राफी क्या थी, यानी किस प्रकार से ये बसा हुआ था और क्या इसकी कुछ विशेषताएं थी, इसको समझेंगे, फिर आगे इसकी भौगोलिक विशेषता देखते हैं। देखिए ये क्षेत्र वर्तमान समय में कहाँ पे है? इराक में है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इराक में है। और इराक जो है वो भौगोलिक विविधताओं से भरा हुआ देश था, यानी यहाँ पे वैरायटी बहुत ज़्यादा थी। भौगोलिक विविधता का मतलब है यहाँ पे हर तरह का फिजिकल एनवायरनमेंट था। जैसे आपको यहाँ पे पहाड़ भी दिखेंगे, रेगिस्तान जैसा इलाका भी दिखेगा, नदी वाला इलाका भी दिखेगा, घास के मैदान भी दिखेंगे, यानी हर तरह की चीज़ें यहाँ पे उपलब्ध थी। इसके शहरीकृत दक्षिणी भाग में, इसका जो दक्षिणी भाग था वो शहरीकृत था। यहाँ पे सुमेर और अक्कद कहा जाता था इनको, ठीक है, सुमेर और अक्कद कहा जाता था। अब यहाँ पे आपको एक लाइन याद रखनी है, पेपर में आपके क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए कह रहा हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज पे ध्यान दीजिए। देखिए क्या था कि शुरू में तो इनको सुमेर और अक्कद कहा जाता था। सुमेर क्या है? लैंग्वेज है। अक्कद क्या है? लैंग्वेज है, ठीक है। सुमेर, अक्कद, आरामाइक अभी हमने पढ़ा था ना, तो इनके इन भाषाओं के आधार पर इसको सुमेर और अक्कद कहा जाता था। लेकिन बाद में क्या होता है, बेबीलोन, बेबीलोन जो क्षेत्र है उसका प्रभाव यहाँ पे बढ़ता है। अभी मैंने आपको मैप में इसीलिए बेबीलोन दिखाया था। अब वापिस से देखो, ये आपको यहाँ पे बेबीलोन दिख रहा है, ठीक है। तो इस बेबीलोन का जो प्रभाव है इस क्षेत्र में बढ़ जाता है, और जैसे ही इसका प्रभाव बढ़ जाता है तो इसको क्या नाम दे दिया जाता है? बेबीलोनिया। इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले उसको सुमेर और अक्कद कहा जाता था, फिर बेबीलोन का प्रभाव बढ़ा इसलिए इसको बेबीलोनिया कहा जाने लगा। इसके बाद देखो कैसे चेंजेस होता है। इसके बाद उत्तरी भाग में असीरियाई, जो असीरियाई लोग थे उन्होंने यहाँ पे कब्जा कर लिया। बाद में इस कब्जे को छुड़वाया भी था किसी ने। किसने छुड़वाया था? उस शासक का नाम मैं आपको आगे डिटेल में बताने वाला हूं। फिलहाल आपको यह समझना है कि असीरियाई जो कब्जा हुआ था उसके बाद इसका नाम क्या हो गया था? असीरिया हो गया था। यानी जब बेबीलोन का प्रभाव बढ़ा तो बेबीलोनिया कहा जाने लगा था, ठीक है। फिर इसके अगर हम उत्तरी भाग की बात करें तो वहां पे असीरियाई कब्जा हो गया था, तो वहां पे उसको असीरिया कहा जाने लगा था। और मेसोपोटामिया की सभ्यता में उर, उरुक और मारी, ये शहर बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे। अभी मैप में मैंने आपको ये तीनों शहर दिखाए थे, इसीलिए मैंने कहा था कि इन पे ध्यान देना, मारी हो गया, उर हो गया, उरुक हो गया। तो ये जो तीनों शहर हैं ये यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, बहुत ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है। अब देखते हैं, बात करते हैं भौगोलिक स्थिति। ये जो मेसोपोटामिया है इसकी भौगोलिक स्थिति को समझते हैं। देखिए इसके पूर्वोत्तर भाग की बात करते हैं, यानी कि जो इसका नॉर्थ ईस्ट वाला क्षेत्र था उसको समझते हैं। देखिए यहाँ पे हरे भरे मैदान हैं, याद रखना है कि जो जैसे मान लो मैं ये ऐसा मैप बना देता हूँ, मान लीजिए ये है मेसोपोटामिया, इसको मैं दिशाओं में कन्वर्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ ऊपर नॉर्थ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ साउथ, यहाँ पे कर देता हूँ ईस्ट और यहाँ पे कर देता हूँ वेस्ट। तो ये जो आपका नॉर्थ ईस्ट वाला हिस्सा है, ठीक है, इस नॉर्थ ईस्ट वाले हिस्से की बात कर रहे हैं हम। यहाँ पे जो पूर्वोत्तर भाग है, ठीक है, इसमें क्या था, यहाँ पे हरे भरे मैदान थे, यहाँ पे पेड़ों से ढकी हुई पर्वत श्रृंखला थी। पर्वत श्रृंखला का मतलब है कई सारे पहाड़ जो थे वो लाइन से थे और वो पेड़ वाल पेड़ होते थे उन पहाड़ों पे, ठीक है। पहाड़ भी अलग तरीके के होते हैं, याद रखना। कुछ पहाड़ पत्थरों वाले होते हैं, वहां पत्थर होते हैं, वहां पेड़ नहीं उगते। कुछ पहाड़ ऐसे भी होते हैं, पर्वत ऐसे भी होते हैं जिन पे पेड़ उग जाते हैं। तो ये पर्वत श्रृंखला जो थी वो वृक्ष से ढकी हुई थी। यहाँ पे स्वच्छ झरने उपलब्ध थे, झरने गिरते थे, ठीक है, पानी था यहाँ पे। यहाँ पे जंगली फूल थे, यहाँ पे अच्छी फसल के लिए पर्याप्त वर्षा होती थी, क्योंकि यहाँ पे अच्छी बारिश होती थी तो बारिश की वजह से फसल भी अच्छी उगाई जा सकती थी, यानी कि किसानों को यहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं थी, ठीक है। और लगभग 7000 से 6000 बीसी के बीच में यहाँ पे खेती की शुरुआत हो गई थी। तो ये आपको याद रखना है। तो नॉर्थ ईस्ट की अगर हम बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में हमने क्या देखा, यहाँ पे हरे भरे मैदान हैं, यहाँ पे पर्वत श्रृंखला है। पर्वत श्रृंखला क्या है, कैसी है, वृक्षों से ढकी हुई है। यहाँ पे स्वच्छ झरने उपलब्ध हैं, जंगली फूल हैं, ठीक है। यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में बारिश होती है, वर्षा होती है, तो किसानों को यहाँ पे खेती करने में आसानी होती है। ये सब हमने पढ़ा, ये तो था नॉर्थ ईस्ट। अब हम चलते हैं अगले पे। अब हम बात करेंगे उसके उत्तरी भाग में। उत्तरी भाग अगर हम बात करें तो जैसे मान लो ये है, तो इसका जो नीचे, सॉरी, उत्तरी भाग जो है ऊपर का होता है, ठीक है, नॉर्थ। तो अगर हम उत्तरी भाग की बात करें, जो ऊपर का हिस्सा है वो नॉर्थ में आएगा। नॉर्थ में क्या भौगोलिक स्थिति थी इसको समझते हैं। देखिए उत्तर में ऊंची भूमि पर स्टेपी घास के मैदान हैं, ठीक है, स्टेपी घास के मैदान, घास के मैदान दुनिया भर में होते हैं, अलग अलग महाद्वीपों में घास के मैदान हैं और उन घास के मैदानों के नाम जो हैं वो अलग अलग होते हैं, ठीक है। जैसे अर्जेंटीना में इसको पंपास कहा जाता है, ठीक है, अमेरिका में इसको प्रेरी कहा जाता है, ऑस्ट्रेलिया में उसको डाउन्स कहा जाता है, एशिया की साइड में देखोगे तो इनको स्टेपी कहा जाता है। तो ये घास के मैदानों के नाम है। तो उत्तर की अगर हम बात करें तो उत्तर में जो भूमि थी वहाँ पे घास के मैदान थे जो स्टेपी कहलाते हैं। घास के मैदान हैं तो पशुपालन भी होगा, यानी पशुपालन लोग करते थे और पशुपालन अगर लोग करेंगे तो उनकी आजीविका का अच्छा साधन पशुपालन बन जाएगा। यानी घास के मैदान थे यहाँ पे और लोग क्या करते थे, जानवरों को पालते थे और जानवरों को पालकर ही वो अपनी रोजी रोटी चलाते थे। यहाँ जानवरों के लिए सर्दियों की वर्षा के बाद जो चारा है वो उपलब्ध हो जाता था। ठीक है, जब बारिश होती थी तो क्या होता था, सर्दियों की बारिश के बाद वहां पे घास और जो चारा वगैरह होता है जानवरों का वो उग जाता था, तो इनको आसानी से उपलब्ध हो जाता था। ये बात थी उत्तरी भाग की। अब हम चलते हैं और आगे, अब हम बात करेंगे पूर्वी भाग की। अब वापस से मैं मान लो ये मैप बना दिया मैंने, तो इधर का जो हिस्सा होता है, ठीक है, ये पूर्व है, ठीक है, और इधर का जो है हिस्सा वो पश्चिम है। अब हम बात करते हैं पूर्वी भाग की। तो पूर्वी भाग में क्या था, दजला नदी और उसकी सहायक नदी ईरान की तरफ जाने के लिए एक परिवहन का अच्छा साधन था। यानी दजला नदी थी, इससे कुछ और नदियां निकल रही थी जो इसकी सहायक नदियां थी, तो इन नदियों के जरिए ईरान में आसानी से जाया जा सकता था। कहीं ना कहीं ये एक तरह से ट्रांसपोर्ट का एक अच्छा साधन बन जाता था। तो ये पूर्वी भाग की विशेषता है। ठीक है, अब चलते हैं हम आगे और देखते हैं। अब इसके दक्षिणी भाग की बात करते हैं। यानी मान लीजिए ये मैप बना दिया मैंने मेसोपोटामिया का, तो नीचे का जो हिस्सा होगा, ठीक है, इसको कहा जाएगा साउथ, यानी कि दक्षिणी। दक्षिणी भाग में क्या था, दक्षिणी भाग में रेगिस्तान था। यहाँ सबसे पहले लेखन प्रणाली और नगरों का उद्भव हुआ था। यहीं से लेखन प्रणाली की शुरुआत होती है। जो लिखने की कला है वो यहीं से विकसित हुई है। और यहाँ की भूमि जो थी वो उपजाऊ, यहाँ पे उपजाऊ भूमि भी उपलब्ध है। ठीक है, अब रेगिस्तान है, रेगिस्तान भी कई तरह के होते हैं, केवल रेत वाला रेगिस्तान नहीं होता। आपने सोचा कि रेत है तो रेगिस्तान है, रेगिस्तान पहाड़ी एरिया भी होते हैं जहां पे दूर दूर तक कुछ नहीं होता, ठंडे पहाड़ होते हैं, वैसे भी रेगिस्तान होते हैं। ठीक है, तो रेगिस्तान भी कई टाइप्स के होते हैं। तो ये हमने दक्षिणी भाग देखा। हमने क्या देखा कि पूर्व में, पश्चिम में, उत्तर में, दक्षिण में, नॉर्थ ईस्ट में किस तरीके से हम देखें तो विविधता है। कहीं पे आपको रेगिस्तान वाला एरिया मिलता है, जैसे हमने शुरू में ही पढ़ लिया था। कहीं पे आपको पहाड़ियों से ढका हुआ, पेड़ पौधों से ढका हुआ क्षेत्र मिलता है। ठीक है, कहीं पे आपको झरने वाला क्षेत्र मिलता है। तो हर तरह की यहाँ पे चीजें उपलब्ध थी। अब एक क्वेश्चन है आपके पेपर में बहुत ज्यादा आता है, इसको मैं आपको कहूंगा कि आप इसको याद करो। ठीक है, आपको इसको याद करना है। क्यों याद करना है? क्योंकि आपके पेपर में इस चैप्टर से सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है कि बताइए मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है उसकी जानकारी के प्रमुख स्रोत क्या हैं, यानी सोर्सेज पूछे गए हैं, वो सोर्स क्या कौन से हैं जिससे हमें मेसोपोटामिया की सभ्यता की जानकारी मिलती है। तो यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूं, कभी भी फ्यूचर में भी याद रखना, दुनिया की कोई भी सभ्यता हो, अगर मैं मेसोपोटामिया यहाँ पे हटा दूं, मैं यहाँ पे लिख दूं हड़प्पा सभ्यता की जानकारी के स्रोत क्या हैं, तो जानकारी के स्रोत जो है ना पॉइंट एक जैसे ही बनेंगे सब में, क्योंकि जानकारी के स्रोत एक जैसे ही होते हैं। अभी मैं आपको आगे बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा। देखिए पहले आप ध्यान से देखो, कोई भी सभ्यता होगी तो वहां से इतिहासकारों को जो मिलता है उसी के आधार पे वो उसके बारे में बताते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप चाहे मेसोपोटामिया की सभ्यता मान लो या दुनिया की कोई भी सभ्यता मान लो, किसी भी सभ्यता में लोग रहते हैं तो वहाँ पे मूर्तियाँ भी होंगी, वहाँ पे आभूषण भी होंगे, इमारतें भी होंगी, उनके घर भी होंगे, कब्रें भी होंगी, औजार भी होंगे, मुद्रा भी मिलेगी, मिट्टी की पट्टिका या लेखन के लिए कोई साहित्य मिलेगा, मंदिर मिलेगा, ठीक है। ये चीजें तो मिलेंगी ना, तो इन्हीं से तो जानकारी मिल पाती है। तो मेसोपोटामिया के बारे में जानकारी कैसे मिलती है, तो आप ये सारे पॉइंट लिख सकते हो, इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे देखिए मूर्तियां, यहाँ पे कुछ मूर्तियां मिली हैं, कुछ यहाँ पे आभूषण भी मिले हैं, उससे इतिहासकारों को मेसोपोटामिया के बारे में जानकारी मिलती है। इमारतें, लोग इमारतों में रहा करते थे, ठीक है, तो कुछ बिल्डिंग्स मिली है, उनके सबूत मिले हैं। कब्रें, क्योंकि लोगों की जब डेथ हो जाती थी तो उनको दफना दिया जाता था, तो कुछ कब्र मिले हैं, कब्र में कब्र के सबूत मिले हैं। लोग वहाँ पे अपनी जो रोजमर्रा की जो लाइफ थी, जो डेली लाइफ थी, उसमें जो भी कार्य करते थे तो उन्हें कुछ औजार की आवश्यकता पड़ती होगी, तो औजारों का इस्तेमाल करते थे, तो औजार भी सबूत के रूप में मिले हैं, ठीक है। मुद्रा भी सबूत के रूप में मिली है। मिट्टी की पट्टिका, क्योंकि ये लोग लेखन जानते थे यानी लिखते थे, तो लिखते थे तो किसी चीज पे तो लिखते होंगे, तो ये किस पे लिखते थे, मिट्टी की पट्टिका पे लिखते थे, तो इसके सबूत मिले हैं। मंदिर के भी सबूत मिले हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये जानकारी के स्रोत हैं। मेसोपोटामिया की जानकारी हमें कहां से मिलती है, यहां से मिलती है। क्लियर है, बिल्कुल आसान है, सिंपल है। आगे चलते हैं क्योंकि आता है पेपर में क्वेश्चन। अब हम क्या करते हैं, थोड़े से और टॉपिक डिस्कस कर देते हैं, यहां से क्वेश्चन बनते हैं। देखिए NCERT में पढ़ोगे तो चैप्टर तो बहुत बड़ा है, बहुत डिटेल में लिखा हुआ है, लेकिन उसमें से जो काम की चीजें हैं वो सारी मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। इस वीडियो से आपके पेपर में एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा। जो हम कुछ टॉपिक बता रहे हैं ना, इन्हीं टॉपिक में से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। मैं आपको जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा ना चैप्टर वाइज, तो वहां पे मैं आपको सभी चैप्टर के क्वेश्चन करा दूंगा, तब आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। अब यहाँ पे एक टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं, मेसोपोटामिया जो है उसकी कृषि व्यवस्था। तो देखते हैं, देखिए मेसोपोटामिया का जो दक्षिणी भाग की जो भूमि थी वो ज्यादा उपजाऊ थी। यहाँ पे फरात नदी रेगिस्तान में प्रवेश करने के बाद कई धाराओं में बढ़ जाती थी। जब हमने वहां पे पढ़ा था, हमने क्या पढ़ा था कि दक्षिणी भाग में क्या है, रेगिस्तान है, वहां की भूमि क्या है, उपजाऊ है। क्यों उपजाऊ है? क्योंकि यहाँ पे फरात नदी आ रही है और वो जैसे ही यहाँ पे प्रवेश करती है तो कई धाराओं में बढ़ जाती है, ठीक है। और धाराओं में बंटने के कारण कई तरह की नहरें बन जाती है। तो इन धाराओं में कभी-कभी बाढ़ आ जाती है, इसके कारण यहाँ पे धाराएं जो हैं वो सिंचाई में नहरों का काम भी करती है। कभी-कभी क्या होता है, नदी जो है अपना मार्ग बदल लेती है, उसकी वजह से यहाँ पे नुकसान भी हो जाता है। तो कभी-कभी इसका सिंचाई के लिए काम आता है तो फायदा भी हो जाता है। तो दोनों चीज याद रखनी है।
आवश्यकता पड़ने पर यहाँ के लोग गेहूं, जौ, मटर और मसूर के खेतों में सिंचाई की जाती है, ठीक है। यहाँ पे जो लोग हैं वो इन नहरों का प्रयोग क्या करते हैं, सिंचाई करने के लिए करते हैं। जब उनको पानी की जरूरत पड़ती है तो गेहूं, जौ, मटर और मसूर के खेत में यहाँ से क्या कर लेते हैं लोग, सिंचाई कर लेते हैं। तो ये आपके पेपर में आता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अब बात करते हैं पशुपालन। यहाँ के लोग जो हैं पशुपालन भी करते हैं। मैंने आपको बताया था ना, स्टेपी घास के मैदान थे यहाँ पे। अब देखो मेसोपोटामिया के जो लोग हैं वो भेड़ और बकरियां पालते थे। स्टेपी घास के मैदान जो पूर्वोत्तर मैदानों में, पहाड़ों के ढालों में ये पशु पाले जाते थे। क्या है, नॉर्थ ईस्ट में जो यहाँ पे पहाड़ी एरिए थे वहां पे जो पहाड़ों की ढाल थी वहां पे ये लोग क्या करते थे, यहाँ पे जानवर को पालते थे। घास के मैदान तो पहले से ही अवेलेबल है यहाँ पे, और इन जानवरों से इन लोगों को क्या मिलता है, जानवरों से इन्हें मांस मिल जाता है, दूध मिल जाता है, ऊन मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ नदियों में मछलियां भी उपलब्ध हैं, तो इनको नदियों से मछली मिल जाती है। गर्मी के महीने में खजूर के पेड़ पे खूब खजूर लगते हैं, तो ये खजूर का फल भी इनको मिल जाता है। तो ये सब यहाँ पे उपलब्ध है, ठीक है। पशु पालन वाले पॉइंट में आपको याद रखना है कि यहाँ पे लोग भेड़ और बकरी पालते हैं। यहाँ पे कौन से घास के मैदान है, उसको स्टेपी कहा जाता है, ठीक है, याद रखना। पशुओं से क्या मिलता है, मांस मिल जाता है, दूध मिल जाता है, ऊन मिल जाता है। और नदी में क्या मिल जाती है, मछलियां मिल जाती हैं। पेड़ों से इनको खजूर मिल जाते हैं। तो ये सारी चीजें इनको उपलब्ध हो जाती हैं। अब है मेसोपोटामिया सभ्यता में लेखन कला। एक बार ध्यान से देखो इसे, आपको मेरे पीछे एक चित्र दिखाई दे रहा है, कि इमेज दिखाई दे रही है, एक पिक्चर दिखाई दे रही है। इसको आप ध्यान से देखोगे तो ये इस तरीके से ये लिखते थे। ये होती थी मिट्टी की पट्टिका, मिट्टी को गीला करके गूंथ के चपटा करके बना दिया जाता था, ठीक है, मतलब गूंथ लेते थे। जब वो नरम होती थी, गीली होती थी ना, सॉफ्ट होती थी, तो नुकीली चीज से उस पर लिखा करते थे। आप यहाँ पे देखो ये कुछ लिखा हुआ है, नुकीली चीज से इन्होंने लिखा हुआ है। लेकिन जब वो पट्टिका सूख जाती थी तो ये जो था ये परमानेंट हो जाता था। तो ऐसे सबूत मिले हैं कि ये लोग लिखा करते थे लेकिन मिट्टी की पट्टिकाओं पे। क्लियर है? अब थोड़ा सा इसको समझते हैं। देखिए यहाँ के लोग लेखन कला जानते थे, यानी लिखना जानते थे। लेखन के लिए लोग मिट्टी की पट्टिका इस्तेमाल करते थे और ध्वनि के लिए क्या करते थे, कीलाकार यानी जो नुकीले चिन्ह का प्रयोग करते थे। अलग अलग ध्वनि के लिए इनके पास अलग अलग चिन्ह हुआ करते थे, ठीक है। लेखन कला का इस्तेमाल जो है वो किस लिए किया जाता था, हिसाब किताब रखने के लिए। क्योंकि देखो अगर हमारा किसी से कोई लेन देन है तो हम मौखिक रूप से उसको कितने दिन याद कर पाएंगे। मान लो आपको किसी से कुछ पैसे लेने हैं, कुछ देने हैं, दो दिन, चार दिन, दस दिन, बीस दिन याद रख पाओगे, या बड़ा बड़ा हिसाब है तो आप कैसे याद कर पाओगे। तो ऐसे में जब उनको ज़रूरत महसूस हुई कि हमको हिसाब किताब को परमानेंट स्थायी रूप से रखना है, तो इन्होंने लेखन का इस्तेमाल किया।
शब्दकोश बनाने यानी डिक्शनरी बनाई गई। भूमि के हस्तांतरण, जब कोई भूमि बेची जाती है किसी एक आदमी से दूसरे आदमी को, तो उसके लिए कानूनी मान्यता प्रदान करने के लिए, राजाओं के कार्यों का वर्णन करने के लिए लेखन कला का इस्तेमाल होता था। ठीक है, लेखन कला का इस्तेमाल क्यों होता था, अगर आपसे पेपर में पूछ लें तो आप क्या बताओगे? हिसाब किताब को परमानेंट रखने के लिए लेखन कला का इस्तेमाल होता था, डिक्शनरी बनाने के लिए लेखन कला का इस्तेमाल होता था। कोई जमीन बेची या खरीदी जाती है तो उसका जो लीगल, आज के टाइम पे जमीन खरीदते हैं तो पेपर मिलते हैं जमीन के, ठीक है, कागजात मिलते हैं। उसी प्रकार ये क्या करते थे, लिखित में पट्टिका वगैरह रखा करते थे, उसको कानूनी मान्यता मिली होती थी तो इसलिए करते थे। राजा ने कोई काम कराया, मान लो राजा ने कोई नहर बनवाई है, कोई मंदिर बनवाया है या कुछ भी बनवाया है, तो उसके काम को वर्णन करने के लिए भी लेखन का इस्तेमाल किया जाता था। क्लियर है? मेसोपोटामिया के जो लिपिक थे, जो लिखने वाले थे, उन्हें सैकड़ों चिन्ह सीखने पड़ते थे और उसे गीली मिट्टी पर सूखने से पहले ही लिखना होता था। ये तो आपको पता ही है, क्योंकि मिट्टी पे तभी लिख सकते हो जब तक वो गीली है, सूखने के बाद थोड़ी वो लिखा जाएगा। लेखन कार्य के लिए बड़ी कुशलता की आवश्यकता होती थी, क्योंकि लेखन करना आसान नहीं था। जो लिखने वाला होता था चिन्हों का बहुत सारे, उसको सैकड़ों चिन्हों याद करने पड़ते थे, तो ये एक बड़ी समस्या थी। ठीक है, नेक्स्ट है लेखन कला का विकास। अब लेखन कला आपने समझ ली कि लेखन कला यहाँ पे थी, यहाँ के लोग लेखन जानते थे, ये भी आपने समझा। लेखन क्यों किया जाता था ये भी आपने समझ लिया। अब लेखन कला का विकास कैसे हुआ है थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। देखिए, मेसोपोटामिया में जो मिट्टी की पट्टिका पाई गई है वो लगभग लगभग 3200 बीसी के आसपास की है। इन पट्टिकाओं में बैलों, मछलियों और रोटियों आदि के लगभग 5000 सूचियां मिलती हैं। तो लिस्ट मिली है जो वहां के दक्षिणी शहर जो है उरुक, इसके मंदिरों में आने वाली और वहां से बाहर जाने वाली चीजों की होगी। देखिए क्या था, मेसोपोटामिया में दक्षिण में जो उरुक नाम का नगर था, यहाँ पे मंदिर जो था, मंदिर से एक लिस्ट मिली है। सूची का मतलब क्या है, एक लिस्ट। लिस्ट में क्या है, पूरा रिकॉर्ड है, कौन कौन सी चीज आई है और कौन कौन सी चीज वहां से गई है, तो ये सब है। तो लेखन कार्य का संभवतः तभी शुरू हुआ होगा, ऐसा माना जाता है कि शायद तभी लेखन कार्य शुरू हुआ होगा, और जब समाज को अपना लेन देन का स्थायी हिसाब रखने की आवश्यकता महसूस हुई होगी। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं ये पॉइंट। देखिए फिर से सोचिए, मैंने आपको क्या एग्जाम्पल दिया था कि अगर आपको किसी से कुछ पैसे लेने हैं, कुछ देने हैं, तो आप लंबे समय तक याद नहीं कर पाओगे, तो क्या करना पड़ेगा, हमको लिखित में रखना पड़ेगा। ये बताया था ना, यही चीज यही आपको यहाँ पे बता रहे हैं। ये कह रहे हैं कि लेखन कार्य की शुरुआत तब हुई होगी शायद, ठीक है, शायद तब शुरू हुई होगी जब समाज को ऐसा लगा होगा कि उसका जो लेन देन का जो स्थायी जो हिसाब है उसको स्थायी रखने की जरूरत है। ठीक है, जब आवश्यकता महसूस हुई होगी तभी लेखन का विकास हुआ होगा।
आगे देखो, क्योंकि शहरी जीवन में लेन देन जो है वो अलग अलग समय पर होते थे, ऐसे में इनका हिसाब रखना जो था वो बहुत जरूरी हो गया था। यहाँ के जो लोग थे वो लेखन के लिए गीली मिट्टी पे बनी हुई पट्टी का इस्तेमाल करते थे, बाद में धूप में सुखाते थे, ठीक है, और उस पर नुकीली चीजों से लिखा करते थे। 2600 बीसी के आसपास वर्ण जो थे वो कीलाकार हो गए थे, ठीक है, थोड़े नुकीले टाइप के लगने लगे थे। और इस समय भाषा जो है वो सुमेरियन थी। भाषा हमने क्या पढ़ा था, याद आ रहा है आपको? सुमेरियन, जिसको सुमेरी कहा जाता था। फिर हमने अक्कदी पढ़ा था, याद करो स्टार्टिंग में पढ़ा था। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? सुमेरियन, अक्कदी, आरामाइक, ठीक है। तो ये तीनों याद रखना है। इस समय में की बात चल रही है, जब ये हिसाब किताब लिखने की जरूरत पड़ती थी तो उस समय में भाषा जो थी वो सुमेरियन थी, यानी सुमेरियन में लिखा जाता था, ठीक है। इसके बाद एक टॉपिक है आपका काल गणना, इंपॉर्टेंट, ये इस चैप्टर से बहुत ज्यादा आता है। देखिए मेसोपोटामिया के जो लोग थे ना, ये काल गणना जानते थे, यानी समय के बारे में जानते थे, ठीक है। इन्होंने ही काल गणना की शुरुआत करी थी और आज के समय में पूरी दुनिया में हम इसी चीज को फॉलो कर रहे हैं। तो मेसोपोटामिया की दुनिया को सबसे बड़ी जो देन है वो है काल गणना। इन्होंने समय को गिनना सिखाया, ठीक है। गणित की विद्वतापूर्ण परंपरा 1800 बीसी के आसपास ऐसी कई पट्टिकाएं मिली हैं सबूत के रूप में, जिनमें गुणा और भाग की तालिकाएं मिली हैं, वर्ग और वर्गमूल की जानकारी हमको मिलती है। यानी ये लोग मैथमेटिशियन भी थे, मैथ के बारे में जानते थे, काल गणना के बारे में जानते थे, ठीक है। अब देखो, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की परिक्रमा के अनुसार इन्होंने कुछ टाइम को विभक्त करा हुआ था। जैसे कि आज भी इस चीज को फॉलो किया जाता है। एक साल में कितने महीने होते हैं, तो आप कहोगे 12 महीने होते हैं, ठीक है। एक हफ्ते में, सॉरी, एक महीने में कितने वीक होते हैं, हफ्ते होते हैं, तो आप कहोगे 4 वीक होते हैं, ठीक है। आज भी हम इसी को फॉलो कर रहे हैं ना। एक दिन में कितने घंटे होते हैं, तो आप कहोगे 24 घंटे होते हैं, ठीक है, 24 आवर्स होते हैं। एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, तो आप कहोगे 60 मिनट होते हैं। आज भी हम इसी चीज को फॉलो कर रहे हैं, बिल्कुल, ठीक है। साल में 12 महीने, एक महीने में 4 वीक और एक दिन में 24 आवर्स होते हैं, घंटे होते हैं, और एक घंटे में 60 मिनट होते हैं। इस चीज को हम आज भी फॉलो कर रहे हैं, जो आज के समय भी, भी जीवन का हिस्सा है। और ये कालगणना जो है, ये पूरा का पूरा सिस्टम कहाँ से मिला है हमें? मेसोपोटामिया वासियों से मिला है, उनकी सभ्यता से मिला है। क्लियर है? तो ये इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं मेसोपोटामिया के शहरों की। मेसोपोटामिया के शहर कैसे होते थे? क्या आप मेरे पीछे जो इमेज देख रहे हो, क्या इस प्रकार के शहर होते होंगे? बिल्कुल भी नहीं। ये तो आपको मॉडर्न आज के समय का शहर दिख रहा है, वो उस समय के शहर इस तरीके के नहीं होते थे। लेकिन मैंने इमेज लगा दी है, ठीक है, इस तरीके के नहीं होते थे, लेकिन फिर भी आपको समझना है कैसे होते होंगे। तो मेसोपोटामिया के शहर जो थे नॉर्मली क्या था कि मंदिर के चारों ओर विकसित हुए शहर थे, यानी एक मंदिर होता था उसके चारों ओर शहर जो है वो विकसित हो जाता था। व्यापार के केंद्रों के रूप में विकसित हुए शहर, कुछ ऐसे शहर थे जहां पे व्यापार होता था, यानी वो व्यापार का केंद्र होता था, दूर दूर से लोग वहां पे व्यापार के लिए आते थे, ठीक है। और शाही शहर, कुछ शहर जो थे वो शाही शहर भी होते थे, तो ये भी आपको याद रखना है। अब थोड़ा सा हम इसको क्या करते हैं, विस्तार से समझते हैं कि यहाँ पे शहरी जीवन कैसा था। तो देखिए मेसोपोटामिया एक शहरी सभ्यता थी, ये तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया था, समझ लिया था। ये समृद्ध सभ्यता थी, ये भी हमने समझ लिया था। अब थोड़ा सा ये देखते हैं कि शहरी जीवन जो है यहाँ पे उसकी क्या विशेषता है, किस प्रकार के शहरी जीवन था। तो देखो शहरों में बड़ी संख्या में लोग रहते थे, यानी जो शहर होते थे यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा रहते थे। जब किसी अर्थव्यवस्था में खाद्य उत्पादन के अलावा, यानी खाद्य उत्पादन का मतलब है कृषि वगैरह, कृषि के अलावा दूसरी आर्थिक गतिविधियां विकसित होने लग जाती हैं तो वो क्या होता है, वो धीरे धीरे वहां की जनसंख्या बढ़ने लग जाती है। मान लो कोई क्षेत्र है वहां पे केवल खेती हो रही है तो जनसंख्या उतनी नहीं बढ़ेगी, लेकिन वहां पे खेती के अलावा बाजार लगने लगे, फैक्ट्री लगने लगे, ठीक है, कारखाने लगने लगे, तो वहां पे लोग रोजगार के लिए आने लगेंगे, यानी जनसंख्या बढ़ने लगेगी। और फिर वो धीरे धीरे क्या बन जाता है, कस्बा बन जाता है, यानी एक कस्बे के रूप में बसने लग जाता है। और कस्बों में फिर लोग आते हैं और इकट्ठे होकर रहते हैं, क्योंकि इकट्ठा रहना उनके लिए फायदेमंद होता है। कस्बे में लोग जो होते हैं वो अलग अलग तरह के काम करते हैं, जैसे मान लो कोई फैक्ट्री में काम करता है, कोई टीचर का काम करता है, कोई डॉक्टर का काम करता है, ठीक है, अलग अलग तरह के लोग होते हैं और वो सभी एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। जैसे कोई फैक्ट्री में काम करने वाला व्यक्ति है, बीमार हो जाएगा, उसकी फैमिली में कोई बीमार हो जाता है, कहाँ जाएगा, डॉक्टर के पास, तो डॉक्टर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। बच्चों को पढ़ाना है तो कहाँ जाएंगे, टीचर के पास, वो टीचर से जुड़े हुए, यानी सभी लोगों का एक दूसरे से काम होता है, एक दूसरे से जुड़े होते हैं। शहरी अर्थव्यवस्था में खाद्य उत्पादन के अलावा, ठीक है, शहरी अर्थव्यवस्था में क्या होता है, खाद्य उत्पादन जो है वो तो हो गई, बहुत कम होता है वैसे खाद्य उत्पादन, ज्यादातर गांव में होता है, लेकिन खाद्य उत्पादन के अलावा व्यापार होता है, उत्पादन और अन्य सेवाएं जो हैं ये महत्वपूर्ण होती हैं, क्योंकि शहरी जीवन में आपको, ठीक है, व्यापार वगैरह ज्यादा देखने को मिलता है। नगर के लोग जो होते हैं वो आत्मनिर्भर नहीं होते, कहीं ना कहीं वो दूसरों पे निर्भर होते हैं, ठीक है। उनको जो नगर के लोग होते हैं वो गांव के अन्य लोगों के द्वारा जो उत्पन्न वस्तु होती है, जो भी उनको साग सब्जी चाहिए होती है वो सब गांव से ही मिलती है, तो कहीं ना कहीं उस चीज़ पे ये निर्भर होते हैं। इनमें आपस में बराबर का लेन देन चलता रहता है, क्योंकि खरीदारी वगैरह ये सब यहाँ चलती है। शहरी जीवन में लोगों को सुविधाएं उपलब्ध थी, ठीक है, ये आपको सभी को पता है कि जो लोग शहरों में रहते हैं वहाँ पे सुविधाएं होती हैं, बेसिक सुविधाएं उनको उपलब्ध होती है, चाहे वो ट्रांसपोर्ट का हो, चाहे वो एजुकेशन का हो, चाहे वो हेल्थ का हो, यानी हॉस्पिटल से रिलेटेड हो, सुविधाएं आपको शहरों में ज़्यादा मिलेंगी। विभिन्न कार्यों से जुड़े लोग आपस में लेन देन के माध्यम से जुड़े रहते हैं, ठीक है। लोग क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और लेन देन के माध्यम से, क्योंकि उनके बीच में खरीदारी वगैरह ये सब होती रहती है। शहरी जीवन में लोग अक्सर क्या करते हैं, दूसरे लोगों पर निर्भर रहते थे, ये तो हमको स्टार्टिंग की लाइन में ही पता लग गया था, ये इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा शहरों में माल की आवाजाही। शहर जो होते हैं वहां पे जो माल है वो एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे पहुंचाया जाता है, ठीक है, कैसे माल की आवाजाही होती है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए मेसोपोटामिया के जो खाद्य संसाधन है, चाहे कितने भी समृद्ध हो, कितना भी इनके पास संसाधन क्यों ना हो, लेकिन खनिज संसाधनों का यहाँ पे अभाव था। इन लोगों के पास ज्यादा खनिज संसाधन थे ही नहीं, ठीक है। दक्षिण के अधिकांश भागों में औजार बनाने के लिए, मोहरें और आभूषण बनाने के लिए इनको अगर पत्थर वगैरह चाहिए था तो वो काफी कम होता था। इनको खनिज संसाधन इनके पास नहीं थे। इराकी खजूर और यहाँ पे जो पोपलार के पेड़ होते थे, इसकी जो लकड़ी थी वो इनकी लकड़ी जो होती है वो गाड़ी और पहिए और नाव बनाने के लिए भी अच्छी नहीं है, क्योंकि भाई इमारती लकड़ी चाहिए होती है जो कि यहाँ पे नहीं होती थी, ठीक है। औजार, पात्र और गहने बनाने के लिए कोई धातु भी यहाँ पे उपलब्ध नहीं थी। तो ये मेसोपोटामिया की एक कमी है, ये आपको याद रखना है, पेपर में यहाँ से क्वेश्चन बनता है। देखिए मेसोपोटामिया के जो लोग थे इनके पास खाद्य संसाधन की क्या होती थी, खाद्य संसाधन बेशक से इनके पास हो, लेकिन इनके पास खनिज संसाधन की कमी रहती थी। ना इनके पास अच्छी लकड़ी थी जिससे कि ये गाड़ी, पहिए, नाव या कोई फर्नीचर वगैरह बना सकें, ठीक है, ना ही इनके पास कोई धातु होती थी जिससे आभूषण या औजार बना सकें। तो इनके सामने ये समस्या होती थी। इसलिए मेसोपोटामिया के जो लोग थे वो लकड़ी के लिए, तांबे के लिए, रांगा, चांदी, सोना, सीपी, इसके लिए विभिन्न प्रकार के पत्थरों को तुर्की और ईरान और खाड़ी पार के देश से मंगाते थे, ठीक है, बाहर से वो चीजों को मंगाते थे जो चीज इनके यहाँ उपलब्ध नहीं थी। इसके लिए ये क्या करते थे, अपना कपड़ा, कृषि के जो उत्पाद होते हैं उसको बेचते थे और फिर बाहर से चीजों को अपनी जरूरत का सामान मंगाते थे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा परिवहन। परिवहन में देखते हैं, परिवहन का सबसे सस्ता तरीका जो था वो जल मार्ग था, क्योंकि जल मार्ग में इनको कोई सड़कें तो बनानी नहीं है, पानी है, नदी है, पहले से सब कुछ अवेलेबल है, बस उस पर नाव तैरानी है। तो अनाज के बोरे से लदी हुई जो नाव थी वो नदी की धारा में हवा के वेग से चलते हुए चली जाती थी आराम से, जिससे कोई खर्चा नहीं होता था। अब देखिए ये नदी है, मान लीजिए इधर की तरफ पानी और हवा का वेग चल रहा है, तो यहाँ पे कोई नाव लेकर आता है तो हवा के साथ साथ आसानी से वो चला जाता था, ठीक है, जिससे कि इनका ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता था। और नगरों से माल की जो ढुलाई थी उसको कराने में इनको चारा भी खिलाना पड़ता था, ठीक है। अब सोचो कि अगर ये जानवरों से माल की ढुलाई करेंगे, सॉरी मैंने नगरों बोल दिया, अगर मान लो ये नदी मार्ग से ना जाकर जानवरों के ऊपर अपने बोझ रख के ले जाते हैं तो जानवर भाई कैसे जाएंगे, उनके लिए उनको पालना पड़ेगा, चारा खिलाना पड़ेगा, पैसा लगेगा, मेहनत लगेगी, श्रम लगेगा, लेकिन यहाँ पे इनको वो चीज़ कम लग रही है, तो यहाँ पे इनको ज़्यादा बेनिफिट हो जाता था। ठीक है, मेसोपोटामिया की जो लहरें हैं और प्राकृतिक जो जलधारा थी, ये बस्तियों के बीच माल के परिवहन के लिए एक अच्छा साधन थी। इसकी वजह से इनको क्या फ़ायदा मिल जाता था, ये चीज़ों को आराम से एक जगह से दूसरी जगह पे ले जा पाते थे। अब बात करते हैं मंदिरों की। क्या मेसोपोटामिया की सभ्यता में मंदिर होते थे? ये भी इंपॉर्टेंट है भाई, हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से आ जाए। तो चलिए मंदिर को पढ़ लेते हैं। मेसोपोटामिया के जो प्रारंभिक मंदिर है वो साधारण घरों की तरह होते थे। जो नॉर्मल घर होते हैं ना, नॉर्मल जो घर होते हैं बिल्कुल वैसे होते थे, क्योंकि मंदिर जो है वो किसी देवता का ही तो घर होता था, इसीलिए उसको साधारण घर की तरह बनाते थे। मंदिर की जो बाहरी दीवार थी उसके कुछ अंतराल के बाद भीतर और बाहरी बाहर की ओर मुड़ी होती थी। ठीक है, बाहरी दीवार जो थी वो कुछ अंतराल की ओर इस तरीके से मुड़ी होती थी, भीतर और बाहर की तरफ। और ये मंदिरों की कुछ विशेषता थी। साधारण घरों की जो दीवारें हैं वो ऐसी नहीं होती थी। साधारण घर की दीवार जो है वो बिल्कुल सीधी होगी, लेकिन मंदिर की दीवार थोड़ी सी मुड़ी हुई, बाहर निकली हुई, अंदर निकली हुई, इस तरीके की होती थी। देवता जो है वो पूजा का केंद्र बिंदु होता था, क्योंकि भाई मंदिरों में पूजा किसकी होगी, देवताओं की होगी। लोग देवी देवताओं के लिए अन्न ले जाते थे, दही ले जाते थे, मछली लाते थे। मंदिर विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं के निवास स्थान होते थे। जैसे कि देखिए उर इंपॉर्टेंट है, उर जो थे वो चंद्र देवता थे, चंद्र देवता माना जाता था। इनाना जो थी वो प्रेम और युद्ध की देवी थी, लोग इनकी पूजा करते थे। ये मंदिर जो थे ईंटों से बनाए जाते थे और समय के साथ साथ ये बड़े होते गए। यानी पहले छोटे मंदिर थे, लेकिन समय के साथ साथ और बड़े मंदिर बनाए गए, फिर और बड़े मंदिर बनाए गए। समय के साथ साथ क्या हुआ, मंदिर जो था उनका आकार जो है बढ़ता गया। शासक और शासन व्यवस्था, किस प्रकार के शासक थे और किस प्रकार की यहाँ पे शासन व्यवस्था थी, इसको समझते हैं। देखिए गिलमेनिस ने एनमरकर, एनमरकर क्या है, शासक है, तो एनमरकर के कुछ समय के बाद गिलमेनिस जो था वो सत्ता में आया था और उरुक नगर पर इसने क्या करा था, शासन किया था। गिलमेनिस जो है एक महान योद्धा था, इसने क्या करा, दूर दूर तक के जो क्षेत्र थे उसको जीत लिए और जीत कर अपने अधीन कर लिया था। अरीसियाई जो असीरियाई सॉरी असीरियाई शासक जो था असुर बनिपल, इसने क्या करा, बेबीलोनिया से कई मिट्टी की जो पट्टिकाएं थी उसको मंगवा लिया और इसने एक लाइब्रेरी बनवा दी, यानी वहां पे एक पुस्तकालय बनवा ली। नेबोपोलासार ने क्या करा, 625 बीसी में बेबीलोनिया को असीरियाई जो कब्जा था उससे क्या करा, इसने आजाद करा दिया।
तो ये दो तीन चार शासक हैं जो आपको इन चार लाइन में याद रखने हैं, ठीक है। पहले क्या था, एनमरकर था। इसके बाद शासक में कौन आया, गिलमेनिस आया। गिलमेनिस ने क्या करा, उर जो नगर है इस पे शासन किया। ये क्या था, एक महान योद्धा था, ठीक है। इसने क्या करा, दूर दूर के क्षेत्रों को जीत लिया और अपने अधीन कर लिया। फिर एक दूसरा शासन है जो असीरियाई शासक है, जो कि कहाँ, जिसका नाम क्या है, असुरबनिपाल। इसने क्या करा, बेबीलोनिया से मिट्टी की पट्टिका मंगवा कर एक लाइब्रेरी बनवा दी, ये भी आपको याद रखना है। फिर क्या होता है, नेबोपोलसर 625 बीसी में इसने क्या करा, बेबीलोनिया को असीरियाई जो कब्जा था उससे आजाद कराया। और इसके बाद ये जो काल विभाजन है, काल विभाजन मैंने आपको समझाया था ना अभी, जैसे एक साल में कितने महीने होते हैं, ठीक है, एक महीने में कितने हफ्ते होते हैं, इस तरीके का जो काल विभाजन था इसको सिकंदर के जो उत्तराधिकारी थे उन्होंने भी अपनाया था। बाद में ये रोम में गया, रोम के बाद इस्लामी दुनिया यानी जो खाड़ी वाले देश हैं वहां पे भी गया, फिर यूरोप पहुंचा, यानी पूरी दुनिया में काल विभाजन ये पहुंचा और लोगों ने इस काल विभाजन को क्या किया था, अपनाया था, ठीक है। अब बात करेंगे नया पशुचारक क्षेत्र में और एक व्यापारिक नगर में, यानी जो पशुचारक क्षेत्र थे और व्यापारिक नगर, इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए 2000 बीसी के बाद मारी नगर जो था ये शाही राजधानी के रूप में फला फूला था। मारी जो है फरात नदी के आसपास था। मारी कहाँ पे था, फरात नदी के पास था। यहाँ किसान और पशु चारक दोनों तरह के लोग रहा करते थे। यहाँ पे होता क्या था, देखिए फरात नदी के पास है, यहाँ पे किसान पशुचारक दोनों रहते हैं, लेकिन इस प्रदेश में ज्यादातर जो भाग था वो भेड़ बकरी चराने वालों के लिए काम में लिया जाता था, क्योंकि यहाँ पे घास वाला क्षेत्र था, तो वहां पे जो भेड़ बकरी चराने वाले आते थे वो यहाँ पे आते थे। पशुचारक क्या करते थे, इनको अनाज या धातु के औजार की जरूरत होती थी, तब वो क्या करते थे, अपने पशुओं या उनके उनसे पशुओं से मिलने वाला जो पनीर हो गया, चमड़ा हो गया, मांस हो गया, ये चीज उनको दे देते थे। उसके बदले में ये क्या करते थे, उनसे किसानों से सामान लिया करते थे। कई बार क्या होता था, किसान और पशुचारक जो हैं गरड़िए, इनके बीच में संघर्ष देखने को मिलता है। गरड़िए क्या करते थे, ये तो खाना बदोश होते थे। खाना बदोश का मतलब क्या है, यायावार। खाना बदोश कौन होते हैं, ऐसे लोग जो परमानेंट एक जगह पे नहीं रहते, वो कभी यहाँ चले जाएंगे, फिर कभी दूसरी जगह पे चले जाएंगे, फिर तीसरी जगह पे चले जाएंगे, यानी अपने जानवरों को लेके एक जगह से दूसरी जगह पे जाया करते थे, परमानेंट तो ये रहते नहीं थे। तो इन्होंने क्या करा, कई बार इनके बीच में संघर्ष हो जाता था, तो ये किसानों के गांवों पे हमला करके लूट लेते थे। अब किसान जो है, किसान का भाई एक परमानेंट खेत है, खेत है तो उसका एक परमानेंट घर भी होगा, तो किसान तो एक परमानेंट बस्ती बना के रह रहे हैं, लेकिन गडरिये जो हैं, पशुचारक जो हैं, ये तो खाना बदोश हैं, ये तो कभी भी आते थे, जब इनका मन करता था उनको लूट के चले जाते थे, तो इनके बीच में संघर्ष भी होता था, ये भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। आगे देखिए, मारी नगर एक महत्वपूर्ण व्यापारिक स्थल था। यहाँ से होकर लकड़ी, तांबा, रांगा, मदिरा, तेल, ये जो चीजें थी नाव के जरिए फरात नदी के रास्ते होकर तुर्की में, सीरिया में और लेबनान में यहाँ पे ले जाया जाता था, उसका व्यापार किया जाता था। मारी नगर के व्यापार के दम पर ये बहुत ज़्यादा समृद्ध था, क्योंकि काफ़ी व्यापार होता था तो यहाँ पे पैसा बहुत ज़्यादा था और ये एक महत्वपूर्ण शहरी केंद्र भी था। मारी के राजा जो थे वो थे एमोराइट समुदाय के। अब इनकी जो पोशाक होती थी, एमोराइट समुदाय जो था वो थोड़ा अलग था। इनकी जो, इनका जो पहनावा होता था, पोशाक होती थी, वो यहाँ के जो मूल निवासी हैं, वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं, उनसे अलग होती थी। ये मेसोपोटामियाओं के देवी देवताओं का सम्मान तो करते थे, लेकिन साथ साथ जो स्टेपी क्षेत्र, जो घास के मैदान वाले क्षेत्र है, वहाँ के जो देवता होते थे ड्रैगन, इनका भी ये आदर करते थे, ठीक है। यानी उनके देवताओं का आदर करने के साथ साथ जो इनके क्षेत्र के जो, जो देवता थे उनका भी आदर करते थे। इन्होंने ड्रैगन देवता के लिए मारी नगर में क्या करा था, एक बड़ा सा मंदिर भी बनवाया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि मंदिर भी यहाँ पे होते थे जो राजाओं के द्वारा भी बनवाए गए थे। फिर शहरी जीवन और सामाजिक व्यवस्था, यहाँ पे शहरी जीवन कैसा था और सामाजिक व्यवस्था क्या है इसको समझते हैं। देखिए सामाजिक व्यवस्था में वर्ग का प्रादुर्भाव हो चुका था। वर्ग का मतलब है समाज वर्ग में विभाजित होना। कोई भी समाज हो, कोई भी समाज, केवल भारत का नहीं दुनिया का कहीं का भी समाज हो, वो वर्ग में विभाजित होता है, अलग अलग वर्ग में, अमीर वर्ग, गरीब वर्ग, मजदूर वर्ग, किसान वर्ग, हर तरह के वर्ग होते हैं। तो यहाँ पे भी सामाजिक जो व्यवस्था है उसमें वर्ग थे, ठीक है। इसमें एक ऐसे व्यक्ति थे जिनके पास बहुत ज़्यादा धन दौलत होती थी, यानी धन दौलत का ज़्यादातर हिस्सा जो था समाज के छोटे वर्ग पे था, यानी कुछ छोटा सा वर्ग था, कुछ गिनती के लोग थे, इनके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता था, ठीक है। और दूसरा वर्ग जो था उसके पास क्या था, ज़्यादा पैसा नहीं होता था। एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रखा है, बहुमूल्य चीज़ें जैसे गहने हो गए, सोने के पात्र हो गए, सीपी हो गई, गहने, लकड़ी के जो वाद्य यंत्र हो गए, ये सारी चीज़ें जो हैं काफ़ी मात्रा में जो उर के राजा होते थे, ठीक है, राजा और रानी इनके पास होते थे, क्योंकि इनके पास क्या होता था, काफ़ी पैसा होता था। और ये कहाँ से मिलते हैं, ठीक है, राजा रानियों की जो कब्र है या जो समाधि है इनके साथ दफनाई हुई मिली है, तो इससे पता लगता है कि इनके पास काफ़ी क्या होता था, धन दौलत और पैसा होता था, ठीक है। लेकिन आम आदमी की जो स्थिति थी वो ऐसी नहीं थी। अब समाज में देखो दो तरह के वर्ग हैं, एक वो वर्ग है छोटा वर्ग है, इसमें राजा वगैरह आ जाएंगे जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, तो दूसरा वर्ग है वो है आम आदमी का। जो आम आदमी होता था उसकी जो लाइफ होती थी बहुत नॉर्मल होती थी, वो कोई लग्जरी लाइफ नहीं जीता था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, उसकी कब्रों से कभी कीमती चीज़ें नहीं मिली हैं। आगे देखिए, कानूनी दस्तावेज से पता चला है कि मेसोपोटामिया के समाज में एकल परिवार को आदर्श माना जाता था। परिवार जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है संयुक्त परिवार और एक होता है एकल परिवार। संयुक्त परिवार कैसा होता है, जॉइंट फैमिली, जहां पे दादा दादी, ठीक है, फिर उनकी संतानें, फिर उनकी संतानें एक साथ एक परिवार में रहती हैं, जो कि काफी बड़ा परिवार होता है।
तो संयुक्त परिवार यहाँ पे ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता था। यहाँ पे न्यूक्लियर फैमिली यानी एकल परिवार। एकल परिवार में क्या होता है, पति होता है, ठीक है, और उसकी पत्नी होती है और उसके बच्चे होते हैं। ज़्यादातर इस प्रकार का छोटी सी फैमिली होती है, ये रहते हैं। तो यहाँ पे एकल परिवार को आदर्श माना जाता था। एग्जाम्पल भी दे रखा था कि एक शादीशुदा बेटा और एक उसका जो परिवार है वो ज़्यादातर क्या होता था, अपने माता पिता के साथ रहा करते थे। पिता परिवार का यहाँ पे मुखिया होता था। इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे होती थी। ज़्यादातर यहाँ पे एकल जो परिवार होता है उसी को पसंद किया जाता था। विवाह करने की इच्छा के बारे में घोषणा की जाती थी और वधू जो लड़की है उसके माता पिता उसके विवाह के लिए सहमति देते थे। अगर लड़की के माता पिता तैयार हैं तो विवाह किया जाता था। उसके बाद जो लड़के वाला पक्ष है वो लोग क्या करते थे, वधू के लिए उपहार देते थे, गिफ्ट देते थे। विवाह की रस्में जब पूरी हो जाती थी तब दोनों पक्षों की ओर से उपहार का आदान प्रदान किया जाता था। साथ में बैठकर ये भोजन करते थे, फिर मंदिर जाकर भेंट चढ़ाते थे। तो ये पूरा इनका यहाँ पे इस तरीके से विवाह का सिस्टम होता था। फिर है भवन निर्माण। देखिए पूर्व नगर में टेढ़ी मेढ़ी सकड़ी जो गलियां होती थी वो पाई गई है। जो भूमि के टुकड़े थे वो भी एक आकार के नहीं थे, एक जैसे नहीं थे, अलग अलग आकार के थे। नगर नियोजन की कोई पद्धति अच्छी नहीं थी। जल निकास का भी कोई बढ़िया सिस्टम नहीं था। लोग अपने घर का सारा कूड़ा जो था गलियों में ही डाल जाते थे। इसके लिए फिर उसकी लेयर बन गई, ठीक है, कूड़ा डालोगे तो उसकी लेयर बन जाएगी, यानी वहां पे कई सारी सतह बन जाती थी जिससे गलियां ऊंची उठी हुई थी। घर बनाते समय कोई प्राइवेसी का भी ध्यान नहीं रखते थे। और उर नगर में जो नगरवासी थे वो उनके लिए क्या था, एक कब्रिस्तान था, ठीक है, जिसमें शासकों और जनसाधारण की समाधियां पाई गई, यानी राजाओं की और जनता की भी समाधियां जो हैं वो उन क्षेत्रों में पाई गई हैं। कुछ लोग साधारण घरों के फर्श के नीचे भी दफना दिए जाते थे। कभी-कभी ऐसा होता था कि कभी-कभी घर के फर्श के नीचे ही कब्र बना दी जाती थी, ऐसा भी होता था। तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए, अगर मैं इस मेसोपोटामिया की सभ्यता को यहाँ से कंपेयर करूँ तो फर्क पड़ेगा। मेसोपोटामिया में जो थी, ओ सॉरी, हड़प्पा सभ्यता में जो सड़कें थी वो एक दूसरे को समकोण पे काटती थी, ठीक है, चौड़ी सड़कें मिली हैं जो कि यहाँ पे नहीं है। वहाँ पे नगर नियोजन पूरी प्लानिंग से किया गया था, यहाँ पे नहीं है। वहाँ पे जल निकास प्रणाली बहुत अच्छी थी, कहाँ पे, हड़प्पा सभ्यता से अगर मैं कंपेयर करूँ तो यहाँ पे अच्छी नहीं है, ठीक है। मेसोपोटामिया में ये कुछ कमियाँ थी, लोग अपने घर के सामने गलियों में ही कूड़ा डाल रहे हैं, उसकी ऊंची ऊंची लेयर बन रही है, प्राइवेसी का ध्यान नहीं रख रहे, जबकि हड़प्पा सभ्यता के लोग प्राइवेसी का बहुत ध्यान रखते थे घर बनाते समय। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद एक स्टोरी है जल प्लावन की, इंपॉर्टेंट है। जल प्लावन की स्टोरी शायद कंफर्म नहीं पर शायद आ सकता है पेपर में, तो इसको भी समझिए क्या था। देखिए बाइबल में एक बताया गया है कि जल प्लावन जो है उसकी वजह से पृथ्वी पे जो जीवन है वो नष्ट होने वाला था, यानी जल प्लावन की एक घटना होनी थी जिससे पृथ्वी पे जीवन खत्म था। लेकिन परमेश्वर ने क्या करा, जल प्लावन के बाद भी जीवन को पृथ्वी पर सुरक्षित रखने के लिए एक नोआ नाम का एक मनुष्य था, उसको चुना। उन्होंने क्या करा, बहुत एक बड़ी सी नाव बनाई, बहुत बड़ी नाव थी, उसमें सभी जीव जंतु क्या करे, एक एक जोड़ा रख लिया और जल प्लावन हुआ, पानी वानी जो भी नुकसान हुआ होगा तो बाकी सब कुछ तो नष्ट नष्ट हो गया, लेकिन जो नाव में जो भी लोग थे, जो भी जीव जंतु थे वो बच गए। ऐसी ही एक कहानी मेसोपोटामिया का जो परंपरागत साहित्य है उसमें भी मिलता है। तो इस कहानी के मुख्य पात्र को जीव शूद्र या उतना पिष्टिम कहा जाता था। तो ये जल प्लावन की घटना याद रखना, क्योंकि बाइबल में है, बाइबल में ये कहा गया था कि एक समय ऐसा आना था जब जल प्लावन आना था और उसकी वजह से पूरी दुनिया नष्ट हो जानी थी, लेकिन परमेश्वर ने दुनिया को बचाया। नोवा नाम का एक व्यक्ति को काम दिया कि एक बड़ी सी नाव बनाओ और उसमें क्या है, अलग अलग जो जीव जंतु है सबका एक एक जोड़ा रखो। इस तरीके से उसने क्या करा, बचा लिया जीवन को। तो ये आपको याद रखना है। यूरोप वासियों के लिए मेसोपोटामिया का क्या महत्व था? तो देखिए यूरोप वासियों के लिए मेसोपोटामिया महत्वपूर्ण था। क्यों? क्योंकि बाइबल का जो प्रथम भाग है उसका जो ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से है उसमें क्या उल्लेख है, उसमें उल्लेख मिलता है कि बुक ऑफ जेनेसिस में शिमार का उल्लेख है। शिमार, इसका मतलब था सुमेर ईंटों से बना हुआ शहर। शिमार का मतलब क्या है, सुमेर की ईंटों से बना हुआ एक शहर की एक भूमि है, ठीक है। यूरोप के यात्री और विद्वान जो थे वो मेसोपोटामिया को एक तरह से अपने पूर्वजों की भूमि मानते थे, क्योंकि सुमेर वहीं पे था। और जब इस क्षेत्र में पुरातत्व की खोज की शुरुआत हुई तो ओल्ड टेस्टामेंट जो कि उसमें बाइबल में लिखा हुआ था, तो लोग उसकी सत्यता को सिद्ध करने का प्रयत्न भी करते थे, क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ था तो वो उसको सत्य सिद्ध करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपना जो चैप्टर है वो खत्म हो जाता है। यहाँ पे मैंने आपको सारे मेन टॉपिक बताए, आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें, कमेंट कर दें, ठीक है, शेयर कर दें, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।